आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग gds भर्ती Result 2023 के बारे में। आपको इस वीडियो में फर्स्ट लिस्ट cut off की संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। कल आपका Result आएगा कि नहीं इसके बारे में आपको बताया जाएगा, क्योंकि फॉर्म करेक्शन या एडिट होने की विंडो बंद हो चुकी है, लिंक डीएक्टिवेट हो चुका है। अब आपका Result किसी भी दिन किसी भी समय आ सकता है, क्योंकि इंडिया पोस्ट ऑफिस के द्वारा जारी किए गए नोटिफिकेशन में साफ साफ बताया गया है कि आपका Result फरवरी के महीने में तीसरे से लेकर चौथे हफ्ते के बीच में आना तय किया गया है। इस बार cut off कम रहेगी तो इस वजह से 60% तक वालों का चयन होगा। इसका प्रूफ आपको मेरिट के आधार पर दिया जाएगा। और अगर आप लोगों ने आवेदन किया है gds भर्ती के लिए तो आप लोग अपना Result कैसे देखेंगे इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने gds के चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों के लिए आवेदन किया है और आपके कक्षा दसवीं में चालीस परसेंट है, पचास परसेंट है या साठ परसेंट है या इससे अधिक है और आप लोग साल 2023 में अपने गांव या ज़िले के अंदर एबीपीएम, बीपीएम या डाक सेवक की पोस्ट पर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तो आप लोग इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, बहुत ही काम की यहाँ पे चीज़ें आपको बताई जाएंगी, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बस आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और gds यानी ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती की पल पल की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आइए ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करते हैं, कुछ बेसिक जानकारी वहां से देते हैं, उसके बाद आपको मेरिट ओपन करके जानकारी देंगे कैसे आप लोग अपना Result देख सकते हैं और कैसे साठ परसेंट तक आपका चयन होने वाला है। और सबसे मेन कि आपका Result कल या परसों के अंदर में आना तय है कि नहीं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर वेबसाइट ने कल और परसों के लिए Result आपका जारी होगा ऐसा उन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर मेंशन किया है, उसको भी आपको दिखाया जाएगा। तो दोस्तों, अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं India post G D S online dot government dot in की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पे अभी एक विंडो चल रही है जहाँ पे बताया जा रहा है कि आप लोग सत्रह से लेकर उन्नीस फरवरी के बीच में अपने फॉर्म को एडिट या करेक्ट कर सकते हैं। आपको बता दें ये डेट जा चुकी है, अभी आप लोग यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन चेंज नहीं कर सकते हैं। जिन लोगों की इन्फॉर्मेशन में सुधार नहीं हुआ है, एप्लीकेशन स्टेटस चेकआउट करना चाहते हैं, ये अभी ब्लैक है, जब ये ब्लू हो जाएगा लिंक तो आप लोग अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेकआउट कर पाएंगे। सबसे पहले अपडेट लेकर आऊँगा, जैसे एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक एक्टिवेट होता है सबसे पहले वीडियो बनाऊंगा कि आप लोग अपने अपने एप्लीकेशन स्टेटस को चेकआउट कर लीजिए। इसके अलावा आपको बता दें कि यहाँ पे जो आपको विंडो दिख रही थी फॉर्म एडिट और करेक्शन की, उसको हटा दिया गया है। अब यहाँ पे सिर्फ एक ही विंडो ओपन होगी। पहले तो होगी फॉर्म करेक्शन के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एप्लीकेशन स्टेटस। आप लोग चेकआउट करेंगे कौन सी गलतियाँ आप लोगों ने करी है, क्योंकि आपको फाइनल प्रिंट आउट डीवी यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय में लेकर जाना होगा। अगर वहाँ पे कोई गलतियाँ पाई जाती हैं आपके फॉर्म से, आपके डॉक्यूमेंट मैच नहीं करते, तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। यहाँ पे जहाँ पे आपको अप्लाई देखने को मिल रहा है, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। कब देखने को मिलेगी, इसके लिए थोड़ा हम पुराना डाटा को उठाते हैं। इससे पहले आपको पता होगा कि अड़तीस हज़ार पदों पर पिछले साल यानी 2022 में भर्तियां आई थी और उन भर्तियों के आपने सभी ने आवेदन किया था। वहां पे cut off काफ़ी हाई गई थी, जिस वजह से आपके चयन नहीं हो पाए थे। और उन भर्तियों के लिए आपने आवेदन किया था 2 मई से लेकर 5 जून तक, यानी 2 से लेकर 5 जून तक ऑनलाइन आवेदन चले थे। वहाँ पे किसी भी तरह का आपको एडिट या सुधार का लिंक देखने को नहीं मिला था, कोई विंडो देखने को नहीं मिली थी। इस बार हालांकि आपको लिंक देखने को मिला, लेकिन किसी काम का नहीं था, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों ने ज़्यादा कुछ चेंज नहीं कर पाए, ना सर्कल, ना डिवीज़न, ना पोस्ट प्रेफरेंस, ना टेंथ के मार्कशीट के नंबर या कुछ भी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों ने यहाँ पे अपडेट नहीं किया। तो कुल मिला के बात यह है कि यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि पिछले साल 2022 में लगभग यहाँ पे 5 जून तक आपके आवेदन चले थे और जो फर्स्ट Merit लिस्ट जारी करी गई थी 15 दिन के बाद में जारी करी गई थी और वो डेट थी 20 जून 2022 की। पहली Merit लिस्ट आई थी 20 जून 2022 की। उसके बाद यहाँ पे वेटिंग लिस्ट आई, कम से कम यहाँ पे सात वेटिंग लिस्ट आई थी। तो इस बार का Result आपको पिछली बार तो हालांकि समय दिया गया था कि एक दो हफ्ते में आएगी, लेकिन इस बार ये क्लियर किया गया है कि फरवरी के तीसरे या चौथे हफ्ते में आएगी। तो आप मान के चलिए कि फरवरी 28 से पहले आपका फर्स्ट जो Merit लिस्ट है वो देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक सवाल और था, कितनी वेटिंग लिस्ट आ सकती है, कितनी मेरिट आपको देखने को मिलेगी। तो मैं अपनी तरफ से कंफर्म कह देता हूँ कि कम से कम पाँच Merit लिस्ट आनी तय है। पाँच से कम नहीं, पाँच से ज़्यादा छः, सात, आठ से लेकर दस के अंदर में कितनी भी हो सकती हैं। और ये सिलसिला चलेगा जून तक, यानी जून के आखिरी डेट तक, जुलाई में एक तारीख से पहले, जून थर्टी से पहले सारी की सारी Merit लिस्ट ओवर कर दी जाएंगी, सिलेक्शन कर लिए जाएंगे, जिनका चयन हो जाएगा ठीक है, उसके बाद किसी का भी चयन नहीं होगा। तो मार्च, अप्रैल, मई और जून चार मंथ के अंदर आपकी पाँच या इससे अधिक वेटिंग लिस्ट जारी करी जाएंगी। और इस बार आपका cut off काफ़ी कम रहने वाला है पिछली बार के मुकाबले। तो आपको हम दिखाएंगे प्रूफ के साथ कितना रहेगा, लेकिन यहाँ पे कई सारे लोगों के ये भी कमेंट है कि हम लोग अपना Result कैसे देखेंगे। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम लोग जो है तो आपको पल पल की अपडेट देते हैं। मैं खुद पर्सनली सारे सर्कल्स के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। टोटल आपको तेईस सर्कल मिलेंगे। मैं एक एक सर्कल का लिंक Nokari Khabar dot com website पे एक्टिवेट कर दूंगा। वहाँ पे जाके आप लोग सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की बटन के सामने क्लिक here की बटन रहेगी, क्लिक करेंगे, आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। और एक नहीं, जितनी भी वेटिंग लिस्ट जारी करी जाएंगी सारे के सारे पीडीएफ का लिंक आपको एक ही में मिलेगा, इनबिल्ड में मिलेगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में आपको लिंक दिया जाएगा।
तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए कि आप लोग कैसे चेक करेंगे। बात रही कल या परसों Result के आने की, तो काफ़ी सारे लोगों ने न्यूज़पेपर के माध्यम से, ट्रस्टेड वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उनके माध्यम से बताया कि कल या परसों के अंदर Result आ सकता है। उसकी गारंटी नहीं है, पर गारंटी इस चीज़ की है कि 28 फरवरी से पहले आपकी फर्स्ट Merit लिस्ट आएगी और वहाँ से कुछ अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना परसेंट cut off गया है और कितने में मेरिट बनी है और आपका चयन हो पाएगा कि नहीं आने वाली 5 से 8 Merit लिस्ट के अंदर में। तो कुछ चीज़ें डाउट है, जैसे 60% वालों का इस बार मैं बोल रहा हूँ कि होने वाला है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो सुबह जो अपलोड करी उसके अंदर काफ़ी जानकारी आपको दी है। अगर आप लोगों ने देखा नहीं है तो 2018, 19 और 20 का cut off वहाँ पे देखिए, 2022 का स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज cut off भी वहाँ पे आपको बताया गया था, लेकिन आपको आगे 2023 का एक्सपेक्टेड cut off नहीं बताया गया था। चलिए देखते हैं, उसके बाद आपको मेरिट के बारे में जानकारी देते हैं। थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे एक झलक देख लीजिए, 2020 का cut off कितना गया था। कोरोना काल से पहले की बात है, जब यहाँ पे ज़्यादा फॉर्म अप्लाई नहीं हो रहे थे और इस वजह से यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों का चयन हो रहा था कम परसेंटेज पे। सबूत आपके सामने है, जनरल का 77, ओबीसी का 77 और एससी का 75 और एसटी का 66% पे चयन हो जा रहा था। अब हम बात बात करते हैं यहाँ पे 2023 के एक्सपेक्टेड cut off के बारे में, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जनरल यूआर का 75 या इससे ऊपर रहेगा, ओबीसी का 70 प्लस रहेगा, एससी का 65 या इससे ऊपर, एसटी का भी सेम 65 या इससे ऊपर, ईडब्ल्यूएस का 70 या इससे ऊपर और पीडब्ल्यूडी का 60 या इससे ऊपर cut off जाने वाला है। तो यहाँ पे ध्यान रखिए 60 कम से कम पीडब्ल्यूडी का है, यहाँ पे चयन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। और अगर आप लोगों ने किसी ऐसे जगह से आवेदन कर दिया जहां से काफ़ी सारे लोगों ने आवेदन नहीं किया है तो आपके कम परसेंटेज भी, भी चयन हो जाएंगे। काफ़ी सारे लोग एक्टिव थे कि उनको वहां पे पोस्ट प्रेफरेंस चेंज करना था, लेकिन एडिट का ऑप्शन आया, फॉर्म करेक्शन की विंडो ओपन हुई तो वहां पे आप लोग पोस्ट प्रेफरेंस ही चेंज नहीं कर पाए। तो जिन्होंने शुरू में दिमाग लगा के आवेदन किया होगा उनका 100% चयन होगा। होली आने से पहले आपकी एक Merit लिस्ट की गारंटी मैं लेता हूँ और काफ़ी सारे लोगों की ज़िंदगी में खुशहाली आने वाली है। तो यहाँ पे आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन मैं एडवांस में बोल देता हूँ। बहुत ही जल्दी विंडोज़ ओपन होंगी, आपको सारी जानकारी दी जाएंगी। अगले वीडियो के अंदर कंप्लीट Merit लिस्ट को ओपन करके आपको दिखाया जाएगा कैसे 60% तक वालों का यहाँ पे चयन होने वाला है। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना है। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।